नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। और पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी में एडमिशन की प्रक्रिया सोलह जून से ही प्रारंभ हो चुकी है। आप सभी को जानकारी मैंने वीडियो के माध्यम से दी थी, तो एडमिशन से संबंधित ही एक महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को देने वाला हूं जो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है और आप सभी को फ़ायदा कराने वाला है। तो आपको लिए एक खुशी की बात है जो नए एडमिशन लेना चाह रहे हैं रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय में। तो क्या है यह खबर, इसके बारे में हम पूरा बात करेंगे। रविशंकर विश्वविद्यालय अब व्यवस्था चेंज कर दिया है, अब कॉलेज जारी करेगा मेरिट लिस्ट, रविशंकर नहीं करेगा, तो इससे एक फ़ायदा होने वाला है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। साथ ही बात करने वाले हैं कि प्रदेश में सबसे पहला यूनिवर्सिटी जो कि NCC को विषय के रूप में चुन सकेंगे छात्र और आर्मी वाले आकर उसकी ट्रेनिंग की परीक्षा लेंगे। तो दोस्तों चलिए हम बात करेंगे इस वीडियो में पूरे इस महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तो सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जैसे हम नए महत्वपूर्ण वीडियो लाएंगे आप सभी तक नोटिफिकेशन मिल जाए। चाहे तो आप इन प्लेटफॉर्म पर जाकर हमारे ग्रुप्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले बात करें, आप सभी को जानकारी होगी, आप अभी बार इस बार एडमिशन ले रहे हैं ठीक है, लेकिन बहुत पहले जब और भी अन्य छात्र लेते थे तो क्या होता था, जब वो फॉर्म भरते थे तो एक व्यक्ति है जिसका अट्ठानवे परसेंट है और उसने पांच कॉलेज में सिलेक्शन करा हुआ है, अपना पांच कॉलेज में नाम दिया हुआ है, फॉर्म भरा है। अब उसका क्या है, अट्ठानवे परसेंट है तो जाहिर सी बात है पांचों जगह में वो मेरिट लिस्ट में फर्स्ट नंबर में आएगा। और ऐसे में क्या करता है, वो किसी एक कॉलेज में ही एडमिशन लेता है, तो भाई चार सीट तो पूरा रिक्त हो जाता है और वही रिक्त होने की वजह से फिर वो सेकेंड स्टेज में भराता है, फिर सेकेंड में अगर उसका नाम नहीं आया तो फिर थर्ड में आता है, फिर फोर्थ में, ऐसे सब दिक्कत बहुत होता था। तो इस बार जो है ये चेंज कर दिया है कि टॉपर के फाइव नाम पाँच सूची में, लेकिन प्रवेश एक में ही। तो इसीलिए रविशंकर विश्वविद्यालय नहीं जा, कॉलेज जारी करेंगे मेरिट लिस्ट। पूरे चीज़ें मैं समझाता हूँ, पहले कैसी व्यवस्था थी और अभी कैसे है। देखिए साथ ही एक चीज़ और बताऊंगा आप लोगों को, ये बता रहा हूँ देखिएगा कि आपको मैंने वीडियो में भी बताया था कि कितने मैक्सिमम कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं आप, पाँच, ये नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। लेकिन जैसे फॉर्म भरने के बाद हमने देखा तो वहाँ पर सात कॉलेज के सिलेक्शन हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप पांच कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद अगर आपके पास और ऑप्शन बचता है तो आप छः और सात नंबर में कोई और दो कॉलेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप भर के देखिएगा। पहले कैसी व्यवस्था थी देखिएगा, आपको समझाने के प्रयास करूंगा। रविशंकर विश्वविद्यालय ने आवेदन करने वाले छात्रों की मेरिट लिस्ट बनाकर कॉलेजों को सौंप दी, मान लीजिए, ठीक है। अब पांच महाविद्यालय में चयन के लिए आवेदन के वक्त वो पांच महाविद्यालय का चयन कर रहा है।
अब जाहिर सी बात है उसका नब्बे प्लस परसेंट है तो उसका नाम तो सभी पांच कॉलेजों की सूची में आएगा, जाहिर सी बात है। अब किसी एक कॉलेज में उसने एडमिशन ले लिया तो चार कॉलेज में क्या हो जाता है, सीट खाली रह जाता है। अब चूंकि लिस्ट निकालने का अधिकार किसके पास है, रविशंकर विश्वविद्यालय के पास है, तो शेष चार कॉलेज में तो पहले चरण में खाली रह गया। अब वो चार सीट किस में भराएगा, सेकेंड चरण में भराएगा। ऐसा स्थिति पहले आता था, अभी इसको चेंज कर दिया और क्या किया गया, अब ऐसी व्यवस्था की जाएगी नई व्यवस्था में पांच कॉलेज का वो चयन करेगा, लेकिन अब मेरिट कौन निकालेगा, कॉलेज निकालेगा। जो पांच कॉलेज में वो सेलेक्ट किया है, चुना है, उसी पांच महाविद्यालयों में आवेदनकर्ता छात्र के नाम रविशंकर विश्वविद्यालय भेज देगा। वो पांचों कॉलेज क्या करेगा, वो सीधा यूनिवर्सिटी को उसका नाम भेजेगा। अब वो नाम के आधार पर कॉलेज खुद ही मेरिट लिस्ट जारी करेंगे। जो सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त किया है वो छात्र का नाम पांच महाविद्यालय में कैसे रहेगा, ए बी सी डी और ई टाइप का नियमतः अपनी मेरिट लिस्ट में शामिल करेंगे उन लोग। मतलब पूरा किसी कॉलेज में ए लिखा गया, किसी में बी, किसी में सी, किसी में डी, किसी में ई, अगर सब में आना है तो। अब मान लो जाए ए में वो प्रवेश ले लिया तो बी सी डी को पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब उन लोग क्या करेंगे, उसके सीट के जगह में, क्योंकि वो ए में एडमिशन ले लिया है तो उसके सी सीट के जगह में दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा नंबर का कॉलेज, यानी कि शेष चार कॉलेज जो होगा वह दूसरे को प्रवेश दे पाएगा। इस प्रकार वो दूसरे चरण का इंतजार ना करके पहले ही चरण में वो सीट भर जाएगा। इस तरह से लास्ट में ओपन काउंसलिंग वाली प्रक्रिया बहुत कम चांसेस है उसके होने की, अभी कंटिन्यू सीट भराते जाएगा। तो ये जो है बहुत अच्छा विकल्प यहाँ पर यूनिवर्सिटी ने लाया और बहुत अच्छा काम कर रहा है यहाँ पर कि जो कॉलेज है उसको अपना मेरिट लिस्ट खुद तैयार करने को दे रहा है। हाँ, जब कोई भी है जो पांच कॉलेज में पूरा नाम दिया हुआ है और पांचों कॉलेज में उसका नाम आ रहा है तो क्या होगा, वो पहले में एडमिशन लेगा जी, तो चार सीट रिक्त हो जाएगा। तो ये पहले में एडमिशन लेगा ना तो तुरंत इन चारों को पता चल जाएगा। तो ये चार क्या करेंगे कि इसका जो नाम था उसको हटा के दूसरे वाले को एडमिशन दे देगा। तो ये फ़ायदा यहाँ पर होगा। और देखिएगा, नहीं करना होगा इंतजार को ध्यान रखिए। इसमें पहले क्या होता था कि अब भाई पहला सीट भर गया तो बाकी के कॉलेज का चार सीट जो है रिक्त रहता था, उसको लास्ट में भरते रहते थे उसको, तो नुकसान हो जाता था। क्यों, दूसरे लोगों का एडमिशन नहीं हो पाता था उस सीट पे, तो ये दिक्कत होना पड़ता था। तो ये चीज़ें दो पॉइंट याद रखिएगा, ये आपका फ़ायदा हो रहा है कि कॉलेज जारी करेगा सूची, साथ ही पाँच नहीं यहाँ पर सात का सिलेक्शन हो रहा है। अगर आपके आईडी में सात का सिलेक्शन हो रहा है तो बिल्कुल कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
साथ ही बात कर रहे हैं हम लोग कि NCC को विषय के रूप में आप चुन सकेंगे छात्र, नतीजों में जुड़ेंगे अंक। जब आप एग्जाम दिलाएंगे तो उसमें भी मार्कशीट में आपका अंक जुड़ेगा और आर्मी लेने वाला है इसका प्रैक्टिकल। ये हो रहा है कृषि विश्वविद्यालय हमारे यहाँ रायपुर में इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में सबसे पहला प्रदेश का यह यूनिवर्सिटी होगा जिसमें यहाँ पर NCC को एक विषय के रूप में चयन किया जा रहा है, आप चुन सकते हैं उसे। तो ये चीज़ें बड़ी अच्छी है। यहाँ पर जो भी छात्र NCC के रूप में चुनना चाहते हैं वो अब चुन सकेंगे। इसका अंक जो होगा वो मेन एग्ज़ाम में परिणामों में शामिल होगा। NCC में शामिल होने वाले छात्रों को पहले सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता था, इसे विषय के रूप में नहीं जोड़ा जाता था। जैसे आप पांच सब्जेक्ट है आपका तो उसके छठवां सब्जेक्ट ये भी रहेगा और टोटल सबका होगा, परसेंटेज उसको मिला के बनेगा। तो चाहे वो आर्ट्स वाले हो, वाणिज्य वाले हो, गणित हो, विज्ञान हो, सभी संकाय वालों को यह सुविधा दी जाएगी। छात्रों को NCC के रूप में विषय के रूप में ना चुनकर पहले की क्या थी तरह सामान्य रूप से इसमें शामिल होने की सुविधा भी मिलेगी। उस स्थिति में छात्रों को सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा, लेकिन अंक सूची में नए अंक नहीं जुड़ेंगे। ये पहले की व्यवस्था थी। अभी दो हज़ार बाईस तेईस से इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में ये नई योजना का लाभ आपको मिल सकेगा। इसकी शुरुआत कर दी है, NCC की ओर से प्रस्ताव भेजा है। रविशंकर के लिए बात करें तो NCC की ओर से प्रस्ताव भेजा है, लेकिन अभी तक विश्वविद्यालय ने कोई यहाँ पर क्लियर नहीं किया है, व्यवस्था भी नहीं बताया है। तो अभी रविशंकर में शुक्ल में तो नहीं, फिलहाल इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में अगर आप छात्र एडमिशन ले रहे हैं तो आप NCC के रूप में उसका चयन कर सकते हैं। ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद है। आपके मार्कशीट में जुड़ेगा अंक, प्रैक्टिकल आर्मी वाले आकर लेंगे, सिलेबस समान रहेगा सभी का, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बड़ा अच्छा यहाँ पर आज दो पॉजिटिव न्यूज़ आपने को जानने को मिला है। तो ऐसा ही कंटिन्यू अपडेट आप सभी को मिलता रहेगा। दोस्तों हमारे Whatsapp Group को, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। जो भी पेपर कट और डॉक्यूमेंट डेटा जितने भी होते हैं आप सभी तक पहुंचाने के लिए हम इस ग्रुप में शेयर करते हैं और लगातार आप देख सकते हैं चैनल पर कि कंटिन्यू अपडेट आपको रोजाना मिलता है। और साथ ही रविशंकर विश्वविद्यालय से संबंधित रिजल्ट भी आप सभी को शेयर किया जा रहा है। तब तक के लिए बने रहेगा हमारे साथ। धन्यवाद। Lakshansh coaching classes.